फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का welcome करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सीरीज़ के अंतर्गत Weekly horoscope, साप्ताहिक राशिफल। और ये जो साप्ताहिक राशिफल है ये रहेगा सोमवार 12 जून 2023 से लेकर रविवार 18 जून 2023 तक। इस साप्ताहिक राशिफल में आपको बताएंगे मेष से लेकर मीन राशि का साप्ताहिक राशिफल, साथ साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार साप्ताहिक उपाय भी। इसके साथ साथ आपको चार विशेष पर्वों की जानकारी देंगे और इसके विशेष उपाय भी बताएंगे राशिफल के दौरान ही, विशेष पर्वों के उपाय। इसके साथ साथ आपको जानकारी देंगे ग्रह और गोचर की, बताएंगे पूरे सप्ताह में क्या है राशि परिवर्तन होने वाला है, कौन सा ग्रह क्या नक्षत्र परिवर्तन करने वाला है। इसके साथ साथ आपको विशेष पर्वों के बारे में बताएंगे, पूरे सप्ताह भर के विशेष पर्व। इसके साथ साथ आपको जानकारी देंगे शुभ योगों के बारे में कि पूरे सप्ताह में कौन से शुभ योग बनने जा रहे हैं। तो चलिए अब राशिफल की, साप्ताहिक राशिफल की शुरुआत करते हैं। ये साप्ताहिक राशिफल है सोमवार 12 जून 2023 से रविवार 18 जून 2023। शुरुआत इसकी हम करते हैं ग्रह और गोचर के साथ में। सूर्य का सफर वृष राशि में मृगशिरा नक्षत्र के पहले चरण से मिथुन राशि में मृगशिरा नक्षत्र के तीसरे चरण तक रहेगा। इसका मतलब यह है कि सूर्यदेव राशि परिवर्तन करेंगे और ये करेंगे 15 जून 2023 को शाम को छह बजकर उनतीस मिनट पर वृष से मिथुन राशि में आ जाएंगे। चंद्रमा का सफर मीन राशि में उत्तरा भाद्रपद नक्षत्र से मिथुन राशि में आर्द्रा नक्षत्र तक रहेगा। मंगल का सफर कर्क राशि में अश्लेषा नक्षत्र के पहले चरण से दूसरे चरण तक रहेगा। बुध का सफर वृष राशि में कृतिका नक्षत्र के तीसरे चरण से रोहिणी नक्षत्र के तीसरे चरण तक रहेगा। गुरु का सफर मेष राशि में अश्विनी नक्षत्र के चौथे चरण से आगे बढ़ेगा। शुक्र का सफर मेष राशि में पुष्य नक्षत्र के तीसरे चरण से अश्लेषा नक्षत्र के पहले चरण तक रहेगा। और शनि का सफर कुंभ राशि में शतभिषा, शतभिषा नक्षत्र के दूसरे चरण से, ध्यान से सुनिएगा, शनिवार 17 जून 2023 को रात को दस बजकर छप्पन मिनट पर वक्री हो जाएगा, यानी कि उल्टा घूमना शुरू कर देंगे और कुंभ राशि में शतभिषा नक्षत्र में ही दूसरे चरण में। तो चलिए अब आपको बताते हैं विशेष पर्वों के बारे में। इस सप्ताह बुधवार 14 जून 2023 को योगिनी एकादशी, गुरुवार 15 जून को मिथुन संक्रांति, कार्तिका दीपम, आषाढ़ गुरु प्रदोष, ये तीनों विशेष पर्व 15 जून गुरुवार को। शुक्रवार 16 जून को आषाढ़ शिवरात्रि, शनिवार 17 जून को रोहिणी पर्व, रविवार 18 जून को आषाढ़ अमावस्या। अब बात करेंगे शुभ योगों के बारे में। इस सप्ताह कोई भी रवि योग नहीं है। सर्वार्थ सिद्धि योग मंगलवार 13 जून, शनिवार 17 जून को रहेगा। अमृत सिद्धि योग भी मंगलवार 13 जून और शनिवार 17 जून को रहेगा। इस सप्ताह ना कोई द्विपुष्कर योग है ना त्रिपुष्कर योग है। विवाह मुहूर्त भी एक ही है और ये रहेगा सोमवार 12 जून 2023 को। तो चलिए अब साप्ताहिक राशिफल की शुरुआत करते हैं। बताएंगे आपको मेष से लेकर मीन राशि का सप्ताह भर का हाल खास उपायों के साथ में, राशि अनुसार उपायों के साथ में, और साथ साथ आपको बताएंगे चार पर्वों से संबंधित विशेष उपाय राशिफल के दौरान ही साप्ताहिक राशिफल की। तो चलिए शुरुआत करते हैं साप्ताहिक राशिफल की। पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, ये सम, ये हफ्ता ये ये सप्ताह समस्यात्मक रहेगा। कार्य क्षेत्र में परेशानी आएंगी, कारोबारी यात्रा के योग है, मित्र सहयोग देंगे, दाम्पत्य सुखी रहेगा, प्रेम संबंधों के प्रति सतर्क रहें। उपाय ये करें कि ब्राह्मण को छाता दान करें। दूसरी राशि वृष यानी टॉरस, ये सप्ताह तनावपूर्ण रहेगा, विरोधी सक्रिय होंगे, विवाद हल होंगे, खानपान पर ध्यान दें, प्रेमी से गलतफहमियां पैदा होंगी, घरेलू बुजुर्गों की सेहत की चिंता रहेगी। उपाय ये करें कि देवी मंदिर में तरबूज चढ़ाएं। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी, ये सप्ताह व्यस्ततम रहेगा, कामकाज का बोझ रहेगा, स्वभाव में चिड़चिड़ापन रहेगा, सतर्कता से धन निवेश करें, यात्रा के दौरान सेहत का पूरा ख्याल रखें। उपाय ये करें कि विष्णु मंदिर में आंवले दान करें। तो अब समय है पर्व विशेष उपाय का, और यह है योगिनी एकादशी। देखिए, भोग विलासिता के लिए, भोग विलासिता में वृद्धि के लिए भगवान मधुसूदन पर इत्र चढ़ाकर नित्य इस्तेमाल करें। बात करेंगे चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। ये सप्ताह शुभ रहेगा, संतान से खुशखबरी मिलेगी, घर में खुशहाली रहेगी, लंबित कार्य पूर्ण होंगे, यात्रा लाभकारी रहेगी, शत्रुओं से सतर्क रहें, प्रेम संबंध सुधरेंगे। उपाय ये करें कि पानी में मिश्री डालकर सूर्यदेव को अर्घ दें। पांचवी राशि सिंह यानी लियो की बात करेंगे। ये सप्ताह सामान्य रहेगा, अहंकार पर काबू रखें, संचित धन में वृद्धि होगी, आर्थिक पक्ष सुधरेगा, सामाजिक कार्यों में भाग लेंगे, शादीशुदा संबंध अनुकूल रहेंगे। उपाय ये करें कि विष्णु मंदिर में आम चढ़ाएं। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गो की बात करेंगे। यह सप्ताह प्रगतिशील रहेगा, रोजगार में उन्नति के मौके मिलेंगे, पारिवारिक सहयोग से कार्य सफल होंगे, फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, पेट दर्द से परेशान रहेंगे। उपाय ये करें कि शिव चालीसा का पाठ करें। तो दोस्तों अब समय है पर्व विशेष उपाय का, और ये पर्व विशेष है मिथुन संक्रांति। तो क्या करें, सुख समृद्धि में वृद्धि के लिए कांसे के पात्र से सूर्य को अर्घ दें और बचा हुआ जो जल है, अर्घ दिया हुआ जल, उसका बचा हुआ जल है, उसका घर में छिड़काव करें। बात करेंगे सातवीं राशि तुला यानी लिब्रा की। ये सप्ताह भाग्यशाली रहेगा, कार्यक्षेत्र में अधिकारी सहयोग देंगे, खास व्यक्ति से भेंट से लाभ होगा, परिजनों की राय से घरेलू फैसले लेंगे, दाम्पत्य मधुर रहेगा। उपाय ये करेंगे ब्राह्मण को छाता दान करें। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। ये सप्ताह पेचीदा रहेगा, सेहत पर ध्यान दें, भाषा पर काबू रखें, काम बिगड़ने के योग हैं, साझेदारी में कार्य से सतर्क रहें, पैतृक संपत्ति में के विवाद सुलझेंगे। उपाय ये करें कि हनुमान मंदिर में खड़ऊ चढ़ाएं। नवी राशि धनु यानी कि सजिटेरियस की बात करेंगे। सप्ताह कष्टकारी रहेगा, नौकरी में ट्रांसफर के योग हैं, परिजनों की भावनाएं समझें, हर फैसले में सतर्क रहें, कामकाज पर फोकस करें, फिजूल के खर्चों से बचें। उपाय ये करें कि देवी मंदिर में पालक दान करें। तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, और ये पर्व विशेष उपाय है आषाढ़ शिवरात्रि। क्या करें आप, रोगों से मुक्ति पाने के लिए शिवलिंग पर जौ चढ़ाकर किसी गरीब को दान करें। बात करेंगे दसवीं राशि मकर यानी कैप्रिकॉर्न की। ये सप्ताह आकुल रहेगा, आप व्याकुल रहेंगे। कारोबारी फैसले में सतर्क रहें। छात्र प्रतियोगिता में सफल रहेंगे। छुटपुट लाभ होगा। जीवन साथी के सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करेंगे, ब्राह्मण को नमक दान करें। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। सप्ताह जटिल रहेगा, कड़ी मेहनत से ही सफल रहेंगे। चिंता रहेगी, भावनात्मक रूप से निर्णय ना लें। पारिवारिक तालमेल कम रहेगा, प्रेमी से तनाव रहेगा। उपाय ये करेंगे, हनुमान मंदिर में लाल लंगोट चढ़ाएं। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। ये सप्ताह कष्टप्रद रहेगा। करियर के खास फैसले लेने से बचें। गृह क्लेश के योग हैं। यात्रा में सेहत पर ध्यान दें। संतान से खुशखबरी मिलेगी। घरेलू खुशहाली रहेगी। उपाय ये करेंगे, दुर्गा चालीसा का पाठ करें। तो दोस्तों अब समय है आज के पर्व विशेष उपाय का। ये पर्व विशेष उपाय चौथा है और ये पर्व है आषाढ़ अमावस्या। जी हाँ, तो देखिए, अपार धन की प्राप्ति के लिए सफेद कपड़े में गुड़ और चावल बांधकर शिवालय में चढ़ाएं। तो दोस्तों आज हमने बात की साप्ताहिक राशिफल की। ये जो सप्ताह है ये सोमवार 12 जून 2023 से रविवार 18 जून 2023 तक का रहेगा। हमने आपको इसमें ग्रह गोचर बताए, विशेष पर्व बताए, शुभ योग बताए, मेष से लेकर मीन राशि का साप्ताहिक राशिफल बताया राशि अनुसार उपायों के साथ में, और खास खास आपको बताए चार विशेष पर्वों के उपाय। ऐसे ही एपिसोड्स को लेकर कल आपसे फिर मुलाकात होगी। आज के लिए बस इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।